यह अगलाव जंतर नहीं गुर्पीत वालपीर। मैं कहना असाइंगां दा अपना मजवे ओ जो मर्जी करना जड़ा ब्रोध हुंद है ओ साचदा हुंद है जूड़ा कदे ब्रोध नहीं हुंद है इबेंती प्रवान करें आकलों हाथ मारों किसे नू पखांडवाद तो रोपन तो पहला आपना जड़ा कर दे अंदर कूड़ कबार पखांड चाल दे करा मातानिया कहाणिया सना रहे हुंद है तो दोस्तों आज पूरी दुनिया के अंदर नाम तो आज सबी लोग बनाना चाते हैं कुछ अच्छे तरीके से और कुछ इस गुर्प्री सिंग बाबा की तरीके से जैसे कि इस बाबा ने भी किया किस तरीके से आकर कृष्चेनिटी को बदनाम करने की कोशिश की मगर इस बाबा की पूरी की पूरी प्लैनिंग पूरी की पूरी मेहनत यहाँ पर बरबाद हो चुकी है ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ जैसे कि इस बाबा ने कहा था कि 27 तारीक आने दो 27 तारीक को हम ये कर देंगे वो कर देंगे और बड़ी बड़ी बाते की जारी थी मगर 27 तारीक भी निकल चुकी है 27 तारीक को भी हमें कुछ भी देखने को नहीं मिला तो दोस्तो अब मैं आप लोगों को बता दू जिस तरीके से ये बाबा क्रिश्चैनिटी को बदनाम कर रहा था सिक धरम का सहरा लेते हुए तो दोस्तो अब सिक धरम के लोगों ने भी जो कि सिक धरम को बहुत अच्छे से जानते भी हैं और सिक धरम का प्रचार भी करते हैं दोस्तों उन लोगों ने इस बाबा को बहुत अच्छे से सुनाने का काम किया और बहुत अच्छी अच्छी बातें यहाँ पर बाबा को समझाई अगर बाबा को समझ में आ जाए तो बहुत अच्छी बात है परमेशन इनको बहुत आशीश दे तो दोस्तों इस वीडियो को आप लोग पूरा अंतक जरूर देखेगा क्योंकि इस वीडियो के अंदर बहुत सारी ऐसी बाते हैं जो कि आप लोगों को सुननी चाहिए जिस तरीके से ये गुर्पृत बाबा क्रिश्चैनिटी को टारगेट कर रहा था ऐसे बहुत सारे लोग पहले भी आ चुके हैं तो दोस्तो अगर आप लोग परमिश्यों के उपर विश्वास रखते हैं तो दोस्तो आप लोग इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरू करें और आप लोगों को इस वीडियो को देख कर क्या लगता है कमेंट बोक्स में मुझे जरूरू बादे ने पीत केंदे नुप परचा देके अंदर करो ए अगलाव जंतर ने गुर्पीत वर के लिए मैं करना असाइगांदा अपना मजव है ओ जो मर्जी करना जड़ा ब्रोध हुंदा है ओ साचदा हुंदा है त्यूड़धा कदे ब्रोध नीद हुंदा इबेंती प्रवान करें आ तो दोस्तो अभी आप लोगों ने इस वीडियो के अंदर भी देख लिया यहाँ पर ग्यानी बुट्टा सिंग्जी ने इस बाबा की बहुत अच्छे से पॉल खोल दिया है और बहुत अच्छे से इस बाबा को यहाँ पर समझा दिया अगर बाबा को समझ में आ जाए तो तो दोस्तो यहाँ पर एक चीज और मैं आप लोगों को बता दू यह बाबा क्रिश्चैनिटी को जिस तरीके से टार्गेट कर रहा था क्रिश्चन लोगों के बारे में अंकुर नुरला मिनिश्टी के बारे में किस तरीके की बाते इस बाबा ने की कि अगर यह लोग सही ह उपर इस तरीके के आरोप लगाते हैं तो पहले आप लोग अपने धर्म को अच्छे से जान ले कि आपके धर्म के अंदर क्या लिखा हुआ है कि बाबा कहता है कि मुर्दे जिंदा करके दिखाओ इस तरीके के चमतकार करके दिखाओ बाइबल में तो ये लिखा है तो दोस् रिराज इस वीडियो के अंदर आप लोगों ने इस बाबा के देखी लिए होंगे, जिस तरीके से ये औरोप लगा रहा था, आज उसी तरीके से इसके उपर भी औरोप लग रहे हैं, जैसा कि हम बाइबल के अंदर भी देखते हैं, दोष मत लगाओ कि तुम पर भी दोष न लगाया जाए तो दोस्तों ये बात बिल्कुल सच है और आप लोगों को इस वीडियो के बारे में क्या लगता है कमेंट बोक्स में मुझे जरू बताएं और दोस्तों वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरू करें सभी को जैम सीखी